हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर PCS 2022 में अभी तक कितने अधियाचन मिल चुके हैं और किन किन पोस्टों पर मिल चुके हैं, आपको पूरी जानकारी मिलेगी। आप चूँकि जानते हैं कि लगभग मैं जानकारी वही देता हूँ जो जानकारी संभवतः होती है। आज हमें यहाँ पर बात करनी है कि किस विभाग में कितने कितने पोस्ट अब तक आ चुके हैं और एसडीएम के कितने हैं, बीडीओ के कितने हैं, डिप्टी एसपी के, एनटी के कितने हैं, उन सब के। ये वीडियो मैंने पहले बताया था आपको कि किन किन विभागों में कितने कितने प्राप्त हो चुके थे। देखिए सब में लिखा है प्राप्त प्राप्त भूतर्भ विधिक माप, ये मैं पहले बना चुका हूँ, तो आपको ये वहाँ से भी जानकारी पूरी मिल जाएगी। और ये एसडीएम की भी, बीडीओ की भी, किसी किसी की कितने आ चुके हैं ये भी। और आपको तैयारी करनी है, बेहतरीन तैयारी करनी है प्री के लिए, बहुत कम पढ़ के प्री क्वालिफाई करना है। तो इसके लिए एक अलग से वीडियो मैं जस्ट दो दिन बाद बनाऊंगा, लेकिन फिर भी उससे पहले दो बातें कि आपको ब्रह्मास्त्र सीरीज मेरी देखनी ही देखनी है, Anupam सब्सक्राइब कर लीजिए, ब्रह्मास्त्र सीरीज प्लस घटना चक्र का बैक ईयर प्लस परीक्षा वाणी। खैर इस पर डिस्कशन अभी बाद में करेंगे हम लोग, क्योंकि मेन मोटो हमारा ये है कि आज हम बात करेंगे कि इस पर कितनी कितने पद प्राप्त हुए हैं हमें, है ना। तो आइए इस पर हम लोग देखते हैं कितने कितने पद कौन से प्राप्त हो चुके हैं, कितनी संख्या है उनकी। आइए चलिए देखिए, अभी तक 39 एसडीएम मिल चुके हैं। कितने? उनतालीस एसडीएम, 39 एसडीएम की सीटें हैं। जो जानकारी है और जो सही जानकारी है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। 93 डिप्टी एसपी, झुक जाइए, डीएसपी के लिए बहुत सीटें हैं। डिप्टी एसपी जो पूछ रहे थे 93, कुछ लोगों कल कमेंट्स भी आ रहे थे सर वीडियो बता दीजिए, तो लगभग 36 सीटें आपकी वीडियो की, 36 की किसकी मिल चुकी हैं? वीडियो की। देखिए उनतालीस एसडीएम, 93 डिप्टी एसपी, 36 बीडीओ और 34 सीटें अभी एनटी की मिल चुकी नायब तहसीलदार की। 39 एसडीएम, 93 डीवाईएसपी, डिप्टी एसपी और 36 बीडीओ, 34 एनटी नायब तहसीलदार। इसके अलावा जो और लोगों ने पूछा था, जैसे कुछ की क्वेरीज थी सर बीएसए की क्या स्थिति है, तो यार बीएसए की सीट भी इस बार अच्छी है। 13 पद इस वक्त बीएसए के हैं जो अभी तक बताए जा रहे हैं। 13 बीएसए बेसिक शिक्षा अधिकारी गजब की पोस्ट, 4 एआरटीओ की पोस्ट बताई जा रही है अभी तक, 4, 5 डीपीआरओ, 5 डीपीआरओ और 14 पोस्ट आपकी जो सीडीपीओ है, चाइल्ड है ना पेमेंट प्रोफेशन जो सीडीपीओ होता है, उसकी कितनी पोस्टें मिल चुकी हैं अब तक? 14। तो 13 बीएसए, 4 एआरटीओ, 5 डीपीआरओ, 14 सीडीपीओ। आप बने रहिए इस पर, आपको पूरी सही सटीक जानकारी पोस्ट वाइज दी जा रही है आपको। और सब्सक्राइब कर लें Anupam Sir यूट्यूब से और Anupam sir GS group join कर लें लगातार सही और सटीक जानकारी और सटीक और निःशुल्क तैयारी के लिए। चलिए आगे, और जो अभी तक मिली है 34 एलाइट्स, तो ये सीटें अभी तक हमको प्राप्त हुई हैं जो आपके लिए जानना जरूरी थी। चाहे तो एक बार फिर से आप देख सकते हैं इन सीटों को। 39 एसडीएम स्पीड से, 93 डीएसपी, 36 बीडीओ, 34 एनटी, Thirteen B S A, four A R T O, five D P R O, चौदह सी डी पी ओ और थर्टी फोर एलाइड। तो इस तरह लगभग 350 के आसपास सीटें हो रही हैं जो अभी तक अन्य भी जो मिली हैं, लेकिन सिर्फ बात हमने उस पर की जो मेन मेन सीटें हैं। 350 प्लस सीटें हो जाने के बाद आप ये देखेंगे कि इन पर हमें क्या करना है और कैसे अध्ययन करना है। रही बात स्टडी की, तो स्टडी में आपको कुछ नहीं करना है। आप जो भी अपने आप से पढ़ते हैं, बहुत लंबा नहीं पढ़ना है। एक आसान शब्दों में बात करें तो अभी भी आपके लिए अप्रैल मई लगभग 60 दिन का, मान के चलें कि 60 से 70 दिन का प्रोग्राम है। तो आप क्या करें, घटना चक्र मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, घटना चक्र बैक ईयर, चाहे वो हिंदी में हो चाहे वो इंग्लिश में, दोनों मीडियम में अवेलेबल है। उसको आप पर डे एक दो घंटे सॉल्व ज़रूर करें, डेली सॉल्व करें जब तक प्री आपका नहीं हो पा रहा है। क्वेश्चन आते ही आते हैं घूम फिर के बैक ईयर से, बिल्कुल आप नकार नहीं सकते। उसके बाद दूसरा काम करना है आपको, मेरी जो ब्रह्मास्त्र सीरीज़ चल रही है उसमें लगभग 45 से ऊपर आ चुकी हैं। तो ब्रह्मास्त्र सीरीज़ आप मान के चलिए कि आपको कम समय में सिलेक्शन दिलाने बहुत बहुमूल्य साबित होगी। तो ब्रह्मास्त्र सीरीज़ को आपको डेली देखना है जब तक आपका प्री नहीं हो जाता, जितनी भी सीरीजें आ रही हैं उसमें करंट मैं आपको कराऊंगा और आप भी मंथली कोई ना कोई बुक पढ़ते रहिए। इसके अलावा एक एक बुक, जैसे पॉलिटी में लक्ष्मीकांत पढ़ लिया आपने, हिस्ट्री में स्पेक्ट्रम देख लीजिए या एस के पांडे देख लीजिए, साइंस में क्रॉनिकल देख लीजिए या टी एम एस देख लीजिए या परीक्षावाणी देख लीजिए, ज्योग्राफी के लिए परीक्षावाणी है। पॉलिटी की अगर परीक्षावाणी सबकी पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, चाहे वो पॉलिटी की जो परीक्षावाणी हो, चाहे वो ज्योग्राफी की परीक्षावाणी हो, चाहे साइंस की हो, हिस्ट्री की भी आ गई है। हालांकि हिस्ट्री में एस के पांडे बहुत अच्छा काम कर जाती है। तो इस तरह इतना सब देख के, और मैं तो कहूँगा कि आप ज़्यादा ना पढ़ के बस घटना चक्र back year, Brahma series plus current की कोई मैगजीन और परीक्षावाणी, इससे भी गारंटी के साथ प्री निकलेगा। मेरे कितने स्टूडेंट का प्री निकला है और उसमें बताने की आवश्यकता आपको बार बार नहीं है। खैर ये मैंने पोस्टों की जानकारी दी आपको, जो मुझे सूचना मिली। मैं ये नहीं कहता कि मैं सर्वशुद्ध हूँ या मुझे पूरी कोई जानकारी है, लेकिन जहाँ तक मुझे मिला है, जो आपको विश्वास है तो आप करिए, बाकी आपका काम मेरा काम बताना है, उसमें किंतु परंतु करना आपका काम है। Article 90 right to speak and speech every Indians, आप प्रत्येक भारतीय को वाक अभिव्यक्ति एवं स्वतंत्रता का अधिकार है, लेकिन ये सीटें हैं, ऐसी सटीक जानकारी है तो आप जुटे रहिए, मेहनत करते रहिए, मेहनत का कोई विकल्प नहीं है। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।